नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में बिना रजिस्ट्रेशन के गर्भपात कराने वाले क्लिनिक, नर्सिंग होम पर होगी कार्रवाई। गर्भ का चिकित्सीय समापन अधिनियम को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने धनबाद सहित सभी जिलों के सिविल सर्जन को इसकी निगरानी का निर्देश दिया है। बिना पंजीकृत स्वास्थ्य संस्थानों और अप्रशिक्षित डॉक्टरों को चिन्हित करने को कहा गया है। अपंजीकृत स्वास्थ्य संस्थानों और चिकित्सक पर कार्रवाई का निर्देश भी दिया गया है। बता दें, मुख्यालय के निर्देश पर civil surgeon doctor Alok Vishwakarma ने सभी प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारियों और निजी स्वास्थ्य संस्थानों को नोटिस दिया है। सिविल सर्जन ने कहा है कि बिना पंजीकृत गर्भाधान से जुड़े कार्य नहीं किए जा सकते। ऐसा करने पर कानूनन जुर्म का प्रावधान है। एक्ट के अनुसार यदि कोई निजी अस्पताल या नर्सिंग होम इस प्रकार का कृत्य करता है, स्वास्थ्य विभाग से वह पंजीकृत नहीं है, इसे करने वाले डॉक्टर अप्रशिक्षित हैं, ऐसे व्यक्ति और संस्थान पर दो से सात साल तक की सज़ा मिल सकती है। Ranchi में झमाझम बारिश। राजधानी Ranchi के मौसम को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की माने तो 26 मार्च को प्रदेश के कई जिलों में गर्जन के साथ बारिश वज्रपात का अलर्ट जारी किया गया है। Jharkhand में अगले तीन से चार दिनों के दौरान उच्चतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। साथ ही मौसम विभाग ने बताया है कि इस दौरान कई इलाकों में गर्जन वज्रपात होने की संभावना है। मौसम विभाग ने लोगों को सतर्कता बरतने की नसीहत दी है और सुरक्षित स्थान पर रहने की सलाह दी है। बता दें, Jharkhand के दक्षिणी तथा निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं कहीं गर्जन के साथ वर्षा, वज्रपात और ओलावृष्टि की भी आशंका है। कोल इंडिया मैराथन पाँच हजार से अधिक ने लगाई दौड़। कोल इंडिया के तत्वावधान में सीसीएल कोल इंडिया मैराथन का आयोजन रविवार की सुबह साढ़े चार बजे से मोराबादी में किया गया। इसमें पूरे देश भर से पाँच हज़ार से अधिक धावकों ने रजिस्ट्रेशन कराया था। मैराथन में महिलाओं और पुरुषों की चार श्रेणियों को रखा गया है। मैराथन को लेकर लोगों में काफ़ी उत्साह दिख रहा है। इसमें जिला प्रशासन, राज्य सरकार, स्कूल और कॉलेजों का सहयोग मिला। इसमें सभी आयु वर्ग के लोग शामिल हुए। Jharkhand एथलेटिक्स एसोसिएशन के तकनीकी सहयोग से बड़े पैमाने पर इस मैराथन का आयोजन किया गया। बता दें, इसमें एक हज़ार पैंतीस महिला प्रतिभागी और छियालीस सौ उनासी पुरुष शामिल हुए। इसके अलावा अलग अलग वर्ग के धावक शामिल हुए। शनिवार को मोराबादी के बिरसा मुंडा स्टेडियम में बनाई गई जगह में अपना बिंब नंबर लेने के लिए लोग और धावक कतार में लगे रहे। Jharkhand सरकार बेरोजगारों को कौशल ट्रेनिंग कराएगी। राज्य सरकार का महत्वाकांक्षी योजना मुख्यमंत्री सारथी योजना पहली अप्रैल से लागू होगी। चालू वित्तीय वर्ष में यह योजना शुरू नहीं हो सकी। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग ने इसे आगामी वित्तीय वर्ष की शुरुआत से ही लागू करने का निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री सारथी योजना में चार उप योजनाएं शामिल हैं, जिनमें तीन पूर्व से संचालित हैं। इनमें सक्षम Jharkhand कौशल मिशन, दीनदयाल उपाध्याय कौशल केंद्र योजना और कॉलेजों में संचालित एक्सेल योजनाएं शामिल हैं।
इनके अलावा प्रत्येक प्रखंड में चरणबद्ध ढंग से कौशल प्रशिक्षण केंद्र खोले जाएंगे। 2023-24 में 80 प्रखंडों में ऐसे केंद्र खोलने की योजना है। इस योजना के तहत गैर आवासीय प्रशिक्षण पर जाने वाले बेरोजगार युवाओं को उनके घर से प्रशिक्षण केंद्र तक आने जाने के लिए प्रति माह एक हज़ार रुपये की राशि डीबीटी के माध्यम से दी जाएगी। पीएम मोदी ने सरायकेला के अभिजीत से की बात, अंगदान की सराहना। Ranchi में बीजेपी दफ्तर में पार्टी नेताओं ने पीएम नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम मन की बात को सुना। मन की बात कार्यक्रम के निन्यानवे संस्करण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सरायकेला के अभिजीत से बात की। बता दें, पीएम ने अभिजीत द्वारा अपनी मां के निधन पर अंगदान करने के फैसले की सराहना की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आकाशवाणी के माध्यम से देशवासियों से निन्यानवीं बार मन की बात कार्यक्रम के माध्यम से लोगों से बात की। उन्होंने मन की बात की शुरुआत बेहद गंभीर और अहम मुद्दे से की है। उन्होंने देश में से 2013-14 से पहले अंगदान और देहदान की स्थिति का जिक्र करते हुए कहा है कि उन्हें खुशी है कि आज लोगों में अंगदान को लेकर जागरूकता बढ़ी है। इसी कड़ी में उन्होंने सरायकेला के अभिजीत से बात की है। Ranchi हजारीबाग बॉर्डर पर पुलिस नक्सली मुठभेड़। Ranchi हजारीबाग बॉर्डर पर मुठभेड़ हुई है। इस पुलिस नक्सली एनकाउंटर में सुरक्षा बलों द्वारा एक टीपीसी उग्रवादी गिरफ्तार किया गया। इस वारदात के इलाके में लगातार सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। बता दें, Ranchi जिला के Ranchi हजारीबाग बॉर्डर पर पुलिस और टीपीसी उग्रवादी के बीच मुठभेड़ हुई, जिसके बाद एक उग्रवादी को पुलिस ने गिरफ्तार करने में कामयाबी पाई है। Ranchi हजारीबाग बॉर्डर के पास स्थित डमारू जंगल में रविवार को सर्च अभियान के दौरान यह मुठभेड़ हुई है। Ranchi हजारीबाग दोनों ही पुलिस को सूचना मिली थी कि बॉर्डर पर टीपीसी नक्सली की हलचल अचानक बढ़ी है। छठ व्रतियों के प्रति नगर निगम की उदासीनता। लोक आस्था का महापर्व छठ की शुरुआत नहाय खाय के साथ शुरू हो गई है। रविवार को छठ व्रती शाम में खरना पूजा करेंगे और प्रसाद ग्रहण करने के साथ ही छत्तीस घंटे का निर्जला उपवास शुरू हो जाएगा। बता दें, सोमवार को अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ दिया जाएगा, तो वहीं मंगलवार को उदयमान सूर्य को अर्घ देने के साथ ही चार दिवसीय महापर्व चैती छठ की समाप्ति हो जाएगी। छठ पूजा में लोगों की गहरी आस्था है। इस पर्व में सफाई का भी विशेष महत्व होता है, लेकिन प्रशासन ने इसके लिए कोई तैयारी नहीं की है। बता दें, अर्घ देने के लिए घाट पर उतरने वाले छठ व्रतियों के लिए अभी तक घाट की साफ सफाई पूरी नहीं हो पाई है। देवघर से पटना के लिए शुरू हुई हवाई सेवा। देवघर से पटना के लिए उड़ान सेवा शुरू हो गई है। रविवार को बाबा नगरी से पहली बार पटना के लिए हवाई जहाज ने उड़ान भरी। पहले दिन यहां से जो यात्री गए उनमें से कुछ को पटना, कुछ को पटना के रास्ते देश के दूसरे शहरों में जाना था। वहीं एक व्यक्ति ऐसे भी थे जिन्हें यहां से पटना के रास्ते दुबई जाना था। बता दें, पहली बार पटना के लिए सफर कर रहे यात्रियों में खासा उत्साह देखा गया। एयरपोर्ट पहुंचने पर इन यात्रियों का एयरपोर्ट के कर्मियों वे इंडिगो एयरलाइंस के कर्मियों द्वारा भव्य स्वागत किया गया।
रिम्स का हाल बदहाल, फर्श पर इलाज कराने को मजबूर। Jharkhand राज्य निर्माण के 20 वर्ष से ज़्यादा हो गए, लेकिन यहाँ के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में आज भी मरीज बेड नहीं मिलने के कारण फर्श पर इलाज कराने को मजबूर हैं। बता दें, यहाँ 1200 बेड की स्वीकृति है, पर इलाज कराने के लिए औसतन 1800 मरीज भर्ती होते हैं। राज्य सरकार हर वर्ष करीब 600 करोड़ का फंड रिम्स को उपलब्ध कराती है, लेकिन फिर भी व्यवस्था में सुधार नहीं है। Jharkhand गठन के वक्त राजेंद्र चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल का नाम राजेंद्र इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल किया गया था, जिसके पीछे उद्देश्य बेहतर और गुणवत्तापूर्ण चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराना था। गरीबों को निःशुल्क हेवी व्हीकल चलाने की ट्रेनिंग देगी Jharkhand सरकार। आर्थिक रूप से कमजोर यानी गरीब लोगों को हेवी व्हीकल चलाने का निःशुल्क ट्रेनिंग राज्य सरकार देगी। रोजगार व सड़क सुरक्षा की दिशा में सरकार का यह सराहनीय कदम है। इसके लिए वित्तीय वर्ष 2023-24 के बजट में 15 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अब परिवहन विभाग कहां-कहां पर गरीबों को ट्रेनिंग देगी, इस पर जल्द ही विभाग के स्तर पर निर्णय होने की संभावना है। हेवी व्हीकल चलाने का ट्रेनिंग लेने के लिए लाइट मोटर व्हीकल दिया जाएगा। जिनके पास कोई लाइसेंस नहीं है उन्हें भी अवसर दिया जाएगा। इसके अलावा वैसे वाहन चालक जो पहले से बिना ट्रेनिंग के हेवी व्हीकल चला रहे हैं, उन्हें भी नियमानुसार प्रशिक्षित कर कुशल चालक बनाया जाएगा। Hemant सरकार के खिलाफ 11 अप्रैल को भाजपा का हल्ला बोल। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर शनिवार को भाजपा की उत्तरी छोटा नागपुर व कोल्हान प्रमंडल स्तर की बैठक हुई। बैठक में शीर्ष नेताओं ने कार्यकर्ताओं को जमीनी स्तर पर पार्टी को मजबूत करने व बूथों में सशक्तिकरण के लिए कार्य करने के लिए प्रेरित किया। बिष्टुपुर स्थित तुलसी भवन सभागार में कोल्हान प्रमंडल स्तर की बैठक में भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह पूर्व सीएम रघुवर दास, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश व प्रदेश मंत्री सुबोध सिंह गुड्डू मुख्य रूप से शामिल हुए। बैठक में रघुवर दास ने कहा कि वर्तमान सरकार सभी मोर्चा पर नाकाम साबित हुई है। Jharkhand में सरकार कमीशन को मिशन की भांति लेकर कार्य कर रही है। Jharkhand सरकार किसानों से बयालीस प्रतिशत धान का किया क्रय। Jharkhand सरकार ने धान क्रय का लक्ष्य 80 लाख क्विंटल से घटाकर छत्तीस पॉइंट तीस लाख क्विंटल कर दिया है। इसके बावजूद किसानों से लक्ष्य का इकतालीस पॉइंट सात सात प्रतिशत ही धान की खरीदारी हो पाई। सरकार की ओर से 31 मार्च तक ही धान क्रय की सीमा निर्धारित की गई है। ऐसे में अब सिर्फ छः दिन ही धान की खरीदारी होनी है। अब तक अट्ठाईस हजार छः सौ छियालीस किसानों से पंद्रह पॉइंट एक छः लाख क्विंटल धान की खरीदारी की गई। इस बार धान के उत्पादन में हुई कमी का असर भी धान क्रय पर पड़ा है। पंद्रह दिसंबर से धान क्रय की शुरुआत होने के बावजूद साहेबगंज और dumka में एक भी किसान ने धान नहीं बेचा है।
अब सीबीआई की तर्ज पर काम करेगी सीआईडी। Jharkhand में सीआईडी अब सीबीआई की तर्ज पर काम करेगी, साथ ही केस का अनुसंधान भी सुनिश्चित करेगी। केस दर्ज करने के लिए सीआईडी के पास अपना खुद का थाना होगा। थाना खोलने की अनुमति सरकार से लेने के लिए सीआईडी मुख्यालय ने एक प्रस्ताव तैयार कर पुलिस मुख्यालय को भेज दिया है। अब राज्य में किसी मामले में दर्ज केस सीबीआई में ट्रांसफर होने के बाद जिस तरह सीबीआई खुद एफआईआर दर्ज केस में आगे अनुसंधान सुनिश्चित करती है, उसी तरह सीआईडी भी केस का अनुसंधान करेगी। राहुल गांधी के समर्थन में कांग्रेस का सत्याग्रह। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की संसद सदस्यता रद्द होने के बाद कांग्रेस पार्टी सरकार पर पूरी तरह हमलावर है। इस घटनाक्रम के विरोध में कांग्रेस का देश भर में सत्याग्रह कार्यक्रम चल रहा है। बता दें कि राजधानी Ranchi में भी यह सत्याग्रह मोराबादी स्थित बापू वाटिका के पास हो रहा है, जिसमें कांग्रेस पार्टी के कई नेता और कार्यकर्ता मौजूद हैं। बता दें कि राज्य के कई मंत्री भी इस सत्याग्रह में उपस्थित हुए और बीजेपी पर जमकर हमला बोला है। धन्यवाद।